हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं डीएस और आप मेरे साथ देख रहे हैं study material by DS YouTube channel. तो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया हुआ है कि अब से आपको इस चैनल पर आपके कोई भी बोर्ड का एग्ज़ाम हो, आपके यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम हो या फिर देश के अंदर जितने भी कंपटीशन के एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाते हैं, चाहे वो बैंकिंग का हो, रेलवे का हो या फिर एसएससी का हो, तो मुझसे जितना बन पड़ेगा मैं उन सारे एग्ज़ाम्स के बारे में आपको सारी अपडेट देने की पूरी कोशिश करूंगा। जी हाँ दोस्तों, आपको सारी अपडेट इस चैनल पर देखने को मिलेगी। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को प्रेस करना होगा, ताकि हर एक छोटी बड़ी नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं और इस वीडियो में बात करेंगे एमपी बोर्ड 2020 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि काफ़ी तेज़ी से खबर वायरल हो रही थी कि एमपी बोर्ड ने ये फैसला लिया है कि आप लोगों के जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट नहीं कराए जाएंगे और 10वीं और 12वीं के सभी छात्र बिना परीक्षा के ही पास कर दिए जाएंगे। तो सरकार ने एक बड़ा ऐलान किया है, बड़ा खुलासा किया है और ऑफिशियली ये बता दिया है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, यानी 10वीं और 12वीं के जो छात्र हैं वो बिना परीक्षा के पास नहीं होंगे। जी हाँ दोस्तों, एक यही खबर है इस वीडियो में जो कि आप लोगों के लिए जानना बेहद ज़रूरी है। अगर आप लोग अंधेरे में हैं कि आप लोग बिना परीक्षा के पास कर दिए जाएंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ऑफिशियली अपडेट है, चलिए हम आपको दिखा देते हैं। उससे पहले आपसे कहना चाहेंगे कि यार वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों को दोस्तों के बीच शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि आपका जो रिस्पांस देखें उस हिसाब से हम लोग और ज़्यादा मेहनत कर सकें। तो चलिए आपको सीधे एमपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर लिए चलते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर किस तरह से क्या अनाउंस किया गया है। तो गाइज़, जैसा कि आपको पता है कि पहले आपके जो मुख्यमंत्री थे कमलनाथ जी, उन्होंने इस्तीफा दिया और कुछ ही टाइम बाद आपके जो हैं शिवराज सिंह चौहान एमपी के फिर से मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो मुख्यमंत्री बनते ही उन्होंने सबसे पहले अफवाहों से पर्दा उठाया और एक साफ-साफ न्यूज़ आकर बता दी ताकि जो स्टूडेंट हैं वो फालतू के अंधेरे में ना रहें। तो आपको सिंपली क्या करना है, गूगल में जाना है और वहाँ पर टाइप करना है MP board exam 2020 latest news और आपको आगे लिख देना है शिवराज सिंह चौहान। जी हाँ दोस्तों, शिवराज सिंह चौहान ने ये न्यूज़ सीधे सीधे आपसे कही है, तो आप लोगों को आगे लिख देना है जिससे आपको सरलता हो और काफ़ी आसानी से आप लोग न्यूज़ तक पहुंच पाएँ। तो जैसे ही आप इसे सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आएगा और एक जो आपकी ये अपडेट है ये कल जारी की गई थी, यानी एक दिन हो चुका है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को सारी जानकारी है जो मिल जाएगी। नव भारत टाइम की तरफ से ये जानकारी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर क्या लिखा है कि एमपी बोर्ड की 10वीं 12वीं कक्षा की परीक्षा आगे बढ़ाई जाएंगी, शेष कक्षाओं में होगा जनरल प्रमोशन। जी हाँ दोस्तों, साफ साफ आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसा कि आप लोग सोच रहे थे कि आप लोगों के जो है एग्ज़ाम अब नहीं होंगे और आपको बिना एग्ज़ाम के ही पास कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर शिवराज सिंह ने जी ने कहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, आप लोगों के एग्ज़ाम ज़रूर से कंडक्ट कराए जाएंगे। हाँ, ये बात अलग है कि जब तक आपका लॉकडाउन है जो नहीं हटता है तब तक आपकी जो परीक्षा की तिथि है वो आगे बढ़ाई जाती है। इसके अलावा यहाँ पर एक और फैसला लिया गया है कि कक्षा 1 से लेकर कक्षा 8 तक के जितने भी स्टूडेंट हैं उन्हें बिना परीक्षा के पास किया जाएगा, क्योंकि उन्हें जनरल प्रमोशन मिलेगा और उन्हें आगे आगे की जो कक्षाएं हैं उनमें उन्हें दाखिला सिंपली मिल जाएगा। लेकिन दसवीं और बारहवीं की जो कक्षा हैं उन्हें बिना परीक्षा के पास नहीं किया जाएगा, यानी उनके एग्ज़ाम ज़रूर से कंडक्ट कराए जाएंगे। तो चलिए थोड़ा आगे पढ़ते हैं डिटेल में, तो आप लोग यहाँ से सारी जानकारी अच्छे से जान पाएंगे, ठीक है। तो जैसे ही आप इसे देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है कि मध्य प्रदेश बोर्ड की दसवीं एवं बारहवीं कक्षा की परीक्षा तिथि आगे बढ़ाई जाएंगी तथा शेष कक्षाओं में जनरल प्रमोशन दिया जाएगा। तो I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें पता है। तो देखिए यहाँ पर एक चीज़ और लिखी है कि जो परीक्षा की तिथि है वो तीस अप्रैल तक बढ़ाई गई है, यानी आपकी जो एग्ज़ाम है वो आप तीस अप्रैल के बाद ही कंडक्ट कराए जाने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पर हो जाती है, क्योंकि पंद्रह अप्रैल तक आपका लॉकडाउन लगा हुआ है। अगर पंद्रह अप्रैल के बाद आपका लॉकडाउन हटता है तो दस पंद्रह दिन में आपकी जो परीक्षा की तैयारी है वो दोबारा से हो जाएंगी और उसके बाद आपके जो एग्ज़ाम है वो तीस अप्रैल के बाद आपकी नई डेट शीट जारी करने के बाद आपका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो आप लोगों को अंधेरे में नहीं रहना है, अपनी पढ़ाई को जारी रखना है और आपका जो एग्ज़ाम है वो मई के महीने में पड़ने वाला है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के बीच शेयर कर देना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। और अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे और ज़रूरत पड़ी तो नई वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक अपडेट पहुंचा देंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।